Hello students, welcome to Affairs Cloud, Learn to Lead. My name is Vikas Rana. So students, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर क्लाउड्स के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं थ्रू प्ले स्टोर। ये एप्लीकेशन एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए अवेलेबल है। Once you have downloaded, log in through your Gmail ID and आपको होम पेज पे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। आप होम पेज पे देखेंगे आपको जो भी कोर्स ऑफर किए जाते हैं हमारे द्वारा एंड जो आपने कोर्स परचेज किया हुआ है। अगर आप विकास 10 का कोड यूज करते हैं तो आपको स्ट्रेट अवे 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। बट हमारा कोर्स इतना बेटर क्यों है? वाई वी थिंक कि हमारा course one of the best course है in the industry for preparing for current affairs, क्योंकि हम Current Affairs डेली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, जिसमें से डेली बेसिस पे आपको 20 क्वेश्चंस की क्विज प्रोवाइड की जाएगी जो आपकी रिवीजन में बहुत हेल्प करेगी। एक पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी डेली बेसिस पे of the current affairs of that particular day. Similarly weekly basis पे आपको 50 क्वेश्चंस की क्विज और PDF of compiled current affairs of week and monthly basis पे आपको एक टॉप 100 Current Affairs की पीडीएफ प्रोवाइड करी जाएगी, जो उस पूरे महीने का Current Affairs का जिस्ट होगा, जो प्रिपरेशन में रिवीजन पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको लगेगा हम सिर्फ इतना प्रोवाइड करते हैं, लेकिन नहीं, हम इंग्लिश के साथ साथ आपको Hindi में भी ये सारी चीजें प्रोवाइड करते हैं। नॉट जस्ट दिस, हम आपको बैंकिंग अवेयरनेस के भी Current Affairs प्रोवाइड करते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस भी डिस्कस कराते हैं ताकि आपकी रिवीजन हो सके फॉर बैंकिंग एग्जाम। इसी के साथ साथ हम एक नई तरीके की पीडीएफ्स आप सभी के लिए लाए हैं, एक इंटरेस्टिंग वे ऑफ लर्निंग, वो है इंफोटेनमेंट इन्फोग्राफिक्स। बड़ा ही मजेदार तरीके से आप इनको एंजॉय करते हुए पीडीएफ्स को पढ़ सकते हैं, तो इनको जरूर चेक कीजिएगा। इसी के साथ साथ हम आपको 20 Topic Wise Current Affairs भी रिवाइज कराते हैं डेली बेसिस पे। डेली एक एक टॉपिक की वीडियो आती है हमारे यूट्यूब चैनल पे, जो 20 टॉपिक्स हैं, जैसे apps and web portals, important days, books and authors, आपके national affairs, international affairs, sports, defence, awards, इन सभी टॉपिक्स को हम मंथली बेसिस पे कवर करते हैं। एंड डेली हमारे यूट्यूब चैनल पे आपकी daily videos, monthly videos, weekly videos, topic wise videos, ये सब कवर करा जाता है, जो बहुत हेल्पफुल रहता है प्रिपरेशन के लिए। So I think this is the best course that you can find for current affairs on internet. Apart from this friends, आप जैसा मैंने बताया विकास कोड टेन, विकास 10 कोड को अगर आप यूज करेंगे। हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करेंगे। टॉपिक रहेगा Defence ऑफ june मंथ। ये सेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा फ्रेंड्स, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। और june के टॉपिक्स Defence के हम कवर करके बड़े अच्छे रिवीजन क्वेश्चंस मैं आपके लिए लाया हूँ। बड़े अच्छे रिवीजन फॉर्मेट में आपके लिए वन लाइनर्स क्वेश्चंस या फिर वन लाइनर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी, जो बहुत अच्छी रिवीजन में आपको हेल्प करने वाली है। लेकिन उससे पहले आइए डिस्कस करें Defence से रिलेटेड कुछ न्यूज़।
सबसे पहले हम बात करेंगे संप्रीति एक्सरसाइज। संप्रीति एक्सरसाइज किन कंट्रीज के बीच में एक्सरसाइज कराई जाती है? इंडिया और बांग्लादेश के बीच में ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई जाती है। पहला क्वेश्चन ये बनेगा। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछेंगे कि संप्रीति एक्सरसाइज कहाँ पे कंडक्ट कराई गई थी, लोकेशन क्या थी उसकी, तो वो कहाँ कराई गई थी? बांग्लादेश में ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई गई थी। ठीक है, आई रिपीट, ये एक्सरसाइज 5 june से लेकर 16 june के बीच में कराई गई थी। एक्सरसाइज संप्रीति कहाँ पर कराई गई थी? बांग्लादेश में कराई गई थी, एट जसोरे मिलिट्री स्टेशन जो कि बांग्लादेश में है। ये एक्सरसाइज किन के बीच में कंडक्ट कराई गई थी? इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। रीजन क्या था कि इन दोनों कंट्रीज के बीच में जो नेवीज हैं, आर्मी, सॉरी नेवीज नहीं, नेवीज की नहीं थी, इन दोनों के बीच में जो आर्मीज हैं इनकी कॉपरेशन बढ़ सके, एक दूसरे को एक कॉपरेशन अच्छा हो सके। ठीक है, तो ये थी आपकी संप्रीति एक्सरसाइज जो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में कंडक्ट कराई गई थी। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे नेटो की। नेटो के द्वारा फ्रेंड्स हम जानते हैं अभी काफ़ी सारी एक्सरसाइज कंडक्ट कराई जा रही हैं, जैसे डिफेंडर यूरोप एक्सरसाइज कंडक्ट कराई गई थी। ठीक है, फिर उसके बाद आपको याद रखनी है क्या थी, लॉक शील्ड। ये लॉक शील्ड इस एक्सरसाइज जो थी ये किसके ऊपर थी? ये आपकी साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज थी। कहाँ पे कंडक्ट कराई गई थी? एस्टोनिया में कंडक्ट कराई गई थी। ठीक है, अगर हम साइबर सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं तो याद रखना नेटो का जो साइबर Defence कॉरपोरेशन था उसको ज्वाइन करने वाला पहला एशियन नेशन कौन सा बना था? South Korea. रीजन बीइंग कि चाइना और North Korea continuously South Korea पे साइबर अटैक्स कर लेते, इसीलिए इसने साउथ कोरिया ने नेटो के साइबर Defence कॉरपोरेशन को ज्वाइन किया। अब जो न्यूज़ में है वो है नेटो, क्योंकि नेटो के द्वारा अभी एक और एक और एक्सरसाइज को होस्ट कराया गया है जो कि बाल्टिक सी में हुई थी, स्वीडन के द्वारा होस्ट कराई गई थी। क्या नाम है उस एक्सरसाइज का? बाल्टॉप्स, बाल्टिक ऑपरेशन इस एक्सरसाइज का नाम याद रखना, बाल्टॉप्स भी बोला जाता है। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा बाल्टॉप्स ये एक्सरसाइज कहाँ कंडक्ट कराई गई थी, किसके द्वारा कंडक्ट कराई गई थी? तो बाल्टिक सी में कराई गई थी, स्वीडन के द्वारा होस्ट कराई गई थी और नेटो इसमें एक्सरसाइज ये रहेगी। ठीक है, याद रखना। फिर इसी में 7000 सेलर्स, एयरमैन, मरीन, 16 नेशंस ने पार्टिसिपेशन किया, 45 वेसल्स में पार्टिसिपेट करेंगे, 75 एयरक्राफ्ट ने भी इसमें पार्टिसिपेशन देखने को मिला। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे खान क्वेस्ट एक्सरसाइज की। खान क्वेस्ट याद रखना ये एक पीस कीपिंग एक्सरसाइज थी, ये एक पीस कीपिंग एक्सरसाइज थी, मिलिट्री एक्सरसाइज जो कि मंगोलिया के द्वारा होस्ट की गई थी। इंपॉर्टेंट ये दो चीजें आपको इससे रिलेटेड याद रखनी है। खान क्वेस्ट एक पीस कीपिंग एक्सरसाइज थी जो कि किसके द्वारा होस्ट कराई गई? मंगोलिया के द्वारा। कहाँ पे इसको होस्ट कराया गया था? मंगोलिया में ही इसको होस्ट कराया गया था और इंडियन आर्मी ने इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया। 6 से लेकर 20 june तक ये एक्सरसाइज कराई गई थी, 14 दिन लंबी ये एक्सरसाइज थी। ठीक है, और ये कहाँ पर हुई थी? ये आपकी मंगोलिया में हुई थी, ये आपको याद रखना है।
फिर नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे thirty eighth edition of the CORPAT exercise. CORPAT क्या होता है? कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल। इंडिया के द्वारा ये एक्सरसाइज होस्ट कराई जाती है और लॉकडाउन के बाद, कोविड नाइन्टीन के बाद ये फर्स्ट एडिशन रहेगा आपका कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल एक्सरसाइज का बिटवीन इंडिया एंड इंडोनेशिया। कहाँ पे इसको कराया गया? लोकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Andaman Sea and Straits of Malacca में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया। I repeat, thirty eight edition of India Indonesia coordinated patrol, ये exercise Indian navy and Indonesian navy के बीच में कंडक्ट कराई गई थी। कहाँ पे कराई गई थी? ये आपका Andaman Sea and Straits of Malacca में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया। चौबीस june को इस एक्सरसाइज को कराया गया था। ये थर्टी एट एडिशन है, ये भी आपको याद रखना। और कॉर्पेट की full form coordinated patrol. Next आ जाते हैं अग्नि फोर पे। काफी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज ये मिले, आपकी मिसाइल रहेगी, याद रखना। अग्नि फोर किस कंट्री की है? इंडिया की है। पहला क्वेश्चन तो यही याद रखो। ये एक ब्लास्टिक मिसाइल है, ठीक है। Intermediate range ballistic missile I R B M है ये आपकी। इसकी रेंज रहती है कुछ थर्टी फाइव हंड्रेड से लेके फोर थाउजेंड किलोमीटर्स तक, ठीक है। क्या ये सरफेस टू एयर मिसाइल है, सरफेस टू सरफेस मिसाइल है? तो ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल रहेगी, ठीक। डीआरडीओ ने इसको बनाया था अभी रिसेंटली और उन्हीं के द्वारा इसको टेस्ट किया गया। I repeat, intermediate range blasting missile रहेगी ये आपकी अग्नि फोर। एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड जो कि ओडिशा में है, वहां पर इसको टेस्ट किया गया था। सरफेस टू सरफेस मिसाइल है ये, पैंतीस सौ से चार हज़ार किलोमीटर की इसकी रेंज रहेगी। हज़ार केजी तक का पेलोड ये ले सकती है और ये न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है, मतलब न्यूक्लियर मिसाइल को, न्यूक्लियर वॉरहेड को ये रख सकती है and can shoot at the target. It is the fourth in the Agni series, इसीलिए हम इसको अग्नि फोर बोलते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं पृथ्वी टू पर। पृथ्वी टू क्या है? Short range blastic missile. इससे पहले हमने अग्नि फोर देखी थी, ये क्या थी? इंटरमीडिएट रेंज ब्लास्टिंग मिसाइल, इसकी रेंज ज़्यादा होती है। शॉर्ट रेंज ब्लास्टिंग मिसाइल की इनकी रेंज कम होती है। ये भी किसकी है? इंडिया की ही है। याद रखना, इसको रिसेंटली टेस्ट किया गया at the integrated test range at Chandipur Odisha से इसको टेस्ट किया गया था, ठीक है। इसकी शॉर्ट रेंज रहती है, आपको ये याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे, इसको डीआरडीओ एंड डीआरडीओ के द्वारा टेस्ट डेवलप किया गया था, टेस्ट किया गया और डेवलप किया गया। और पृथ्वी टू क्या आपकी surface to surface short range blasting missile है, ठीक है। पहले इसको इंडियन एयरफोर्स में इंडक्ट कराना था, डेवलप उसको सौंपना था, लेकिन बाद में इसको कहाँ पे दिया गया? इंडियन आर्मी को सौंप दिया गया। मूविंग ऑन, नेक्स्ट हम बात करेंगे vertical launch short range surface to air missile के बारे में। ये एक वेपन सिस्टम है जो कि आपके शिप्स पे ऑपरेट किया जाता है, शिप्स के थ्रू ऑपरेट किया जाता है। तो ship borne weapon system vertical launch short range surface to air missile को अभी टेस्ट किया गया off the coast of Odisha. DRDO के द्वारा इसको डेवलप किया गया है एंड इंडियन नेवी के साथ मिलकर इसको डेवलप किया गया और इसको टेस्ट किया गया डीआरडीओ एंड इंडियन नेवी ने मिलकर from the warship At the Chandipur off the coast of Odisha से। आई रिपीट, ये क्या है? Vertical launch surf short range surface to air missile, vertical launch short range surface to air missile किसके द्वारा डेवलप और टेस्ट की गई? डीआरडीओ के द्वारा इसको डेवलप और टेस्ट किया गया है। फिर हम देखें vertical launch short range surface to air missile के बारे में, तो ये टारगेट को हिट कर सकती है, मतलब इसकी रेंज है 40 टू 50 किलोमीटर्स। ऑल्टीट्यूड में देखें तो 15 किलोमीटर की इसकी रेंज रहेगी। इसको डिजाइन पे किसके बनाया गया है? एस्ट्रा मार्क 1 मिसाइल के, जो कि एक beyond virtual, uh, beyond visual range missile है, एयर टू एयर मिसाइल है। तो कमिंग बैक, अगर vertical launch surface to air missile की बात करें, शॉर्ट रेंज मिसाइल है, डीआरडीओ के और इंडियन नेवी के द्वारा इसको टेस्ट किया गया off the coast of Odisha. चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल की, जिसको अभी रिसेंटली टेस्ट किया गया डीआरडीओ और इंडियन नेवी के द्वारा। ये आप टैंक देख रहे हैं, एक अर्जुन टैंक से ये टेस्ट की गई है, laser guided anti tank guided missile, highly important, ठीक है। एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल जो कि laser guided anti tank guided missile है, इंडिजिनियसली डेवलप्ड है, इसको टेस्ट किया गया from the main battle tank जिसका नाम रहेगा अर्जुन। किसके द्वारा टेस्ट किया गया? डीआरडीओ और एंड इंडियन आर्मी के द्वारा मिलकर इसको टेस्ट किया गया from the KK range near Ahmednagar Maharashtra से, ठीक, याद रखिएगा। चलिए तो फ्रेंड्स ये तो हो गए हमारे कुछ Defence से रिलेटेड क्वेश्चंस। अब डिस्कस करेंगे हम कुछ इंपॉर्टेंट इसके अलावा जो Current Affairs हैं जो आपके रिवीजन में बहुत हेल्प करेंगे। जैसे अगर मैं पूछूँ आपसे चाइना के बारे में, चाइना ने अभी थर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर लॉन्च करा फुजियान के नाम से, और ये पहला इंडिजीनियसली मैन मेड डेवलप्ड आपका एयरक्राफ्ट कैरियर चाइना का। फिर क्वेश्चन आ जाता है, चाइना ही वो कंट्री है जो अपना खुद का टाइगोंग स्पेस स्टेशन डेवलप कर रहा है स्पेस में। इंडिया बांग्लादेश ये होल्ड करेंगे पहला physical joint consultative commission meeting कहां पर? न्यू दिल्ली में। पाकिस्तान की मैं बात करूं, Pakistan will continue to stay in the financial action task force, जिसको हम एफएटीएफ कहते हैं, इनकी ग्रे लिस्ट में। यूएई को डाला गया था इनकी ग्रे लिस्ट में, ठीक है, अभी रिसेंटली। पाकिस्तान तो 2018 से एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में है। फिर एफएटीएफ के अगर मैं प्रेसिडेंट की बात करूं, वो कौन है? टी राजा कुमार, और ये पहले सिंगापुरियन है जो प्रेसिडेंट बने आपके एफएटीएफ के। फिर यूनिसेफ की बात करें, इनके हिसाब से 36 million children will be displaced world wide due to conflicts in 2021, और वर डिस्प्लेस्ड मतलब डिस्प्लेस किए जा चुके हैं, ठीक है, world wide due to conflicts. और ये डाटा और ज़्यादा बढ़ गया, क्यों? क्योंकि हमने अभी वॉर देखी 2022 में, और, और बहुत सारे रीजंस की वजह से हम देख रहे हैं कि ये डाटा और बढ़ गया होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ चाइना की, China became the largest importer of Indian broken rice. इसी के साथ साथ याद रखना, चाइना ने टॉप किया in the list of world gold council इनकी रिपोर्ट में, जो कि थी कि दुनिया में सबसे ज़्यादा गोल्ड को रिसाइकल करने वाली कंट्री कौन है, वो चाइना है।
ठीक है, फिर इसी के साथ मैं बात करूं, चाइना के प्रेसिडेंट होस्ट करेंगे fourteenth edition of BRICS summit जो कि बीजिंग में होगी। Twelfth edition of ministerial conference WTO कहाँ पे होगा? जिनेवा में होस्ट किया गया। इसी के साथ साथ याद रखना जिनेवा कहाँ है? स्विट्जरलैंड में। तो स्विट्जरलैंड एंड कजाकिस्तान ने मिलके को होस्ट किया twelfth meeting of ministerial conference of World Trade Organization. ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आ जाते हैं, असम की बात करें, असम में बाइको फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया और एक अंबुबाची फेस्टिवल भी यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया था। ये तो दो याद रख रहे हैं, अंबुबाची फेस्टिवल और बाइको फेस्टिवल। इसी के साथ साथ असम के जोरहट में पहला pure green hydrogen making plant setup किया जाएगा। ठीक है, किसके द्वारा सेटअप किया जाएगा? ऑयल इंडिया लिमिटेड, ऑयल के द्वारा सेटअप किया जाएगा पहला pure green hydrogen making plant Jorhat Assam में। शीतल सस्ती ये सेलिब्रेट फेस्टिवल कहाँ किया गया? ओडिशा में। ओडिशा की बात करें तो मो बस सर्विस यहीं पे है। पहला ओलंपिक वैल्यूज एजुकेशन प्रोग्राम यहाँ पे आया था और यहीं पे पहला ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी को सेटअप किया गया ताकि ट्राइबल लोगों के हेल्थ का चेकअप रखा कर सके और उनके हेल्थ का डाटा मेंटेन कर सकें। फिर हम बात करेंगे स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स की, जिसका फोर्थ एडिशन अभी रिलीज किया गया था। किसके द्वारा? फसाई के द्वारा। तो दो क्वेश्चन तो यही हो गए कि स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स कौन सा एडिशन रिलीज किया गया अभी? फोर्थ, किसके द्वारा? फसाई के द्वारा। और तीसरा क्वेश्चन बनता है कि लार्जेस्ट स्टेट्स में टॉप किसने किया? तो तमिलनाडु ने टॉप किया। गोवा की बात करें, गोवा ने लॉन्च किया एक beach vigil app for the holistic management of beaches. Beaches को मैनेज करने के लिए बीच विजिल ऐप लॉन्च किया गया। गोवा के ही द्वारा हम ऑब्जर्व करते हैं साओ जोआओ फेस्टिवल, यहीं पे national museum for customs and GST हम ऑब्जर्व करते हैं। फिर आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च किया वाईएसआर यंत्र सेवा स्कीम। अगर बात करें इंडिया के लार्जेस्ट एजुकेशनल मेटावर्स की, जो कि एक यूनिवर्सिटी की तरह ही है बट आर्टिफिशियल रियलिटी पे बेस्ड है, जैसे आपका मेटावर्स, तो वो क्या नाम से लॉन्च किया? पॉलीवर्सिटी। और इन्होंने एक और लार्जेस्ट ब्लॉकचेन नेटवर्क लॉन्च किया गया, वो है भारत ब्लॉकचेन नेटवर्क। किसने लॉन्च किया? इंडिया ने। इसी में अगर मैं बात करूं, जेपी मॉर्गन ने पहला वर्चुअल लॉन्च लॉन्च किया था, उसका नाम क्या था? पोकेमॉन से याद कराया था, ऑनिक्स नाम से लॉन्च उन्होंने पहला वर्चुअल लॉन्च मेटावर्स में लॉन्च किया था। फिर पीएम मोदी की बात करें, इन्होंने हेडक्वार्टर लॉन्च किया, इनॉग्रेट किया इन स्पेस का, जो कि अहमदाबाद गुजरात में, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। हैदराबाद में आपका, गुजरात अहमदाबाद में इन स्पेस का हेडक्वार्टर है, वो इनॉग्रेट किया गया पीएम मोदी के द्वारा। फिर थर्ड ऑर्गेनिक एक्सपो कहाँ पे हुआ था? न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली में ही आपका लार्जेस्ट या फिर हम कह सकते हैं बिगेस्ट ड्रोन मेला भी हुआ। ये किन्होंने होस्ट किया था, इनॉग्रेट किया था? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ही इनॉग्रेट किया गया था बिगेस्ट ड्रोन मेला जो कि दिल्ली में हुआ। नेक्स्ट पे आते हैं नाइन्थ समिट ऑफ अमेरिका कहाँ पे हुई थी? लॉस एंजलिस यूएसए में। लॉस एंजलिस से दो क्वेश्चन बनते हैं कि एक तो देखो फीफा वर्ल्ड कप 2026 में होगा, कहाँ पे होगा? पहली बार ऐसा हो रहा है कि तीन कंट्रीज में, तीन सिटीज में ये कराया जाएगा फीफा वर्ल्ड कप 2026 का। मैक्सिको सिटी में जो कंट्री मैक्सिको है, टोरंटो सिटी में जो कि कनाडा की सिटी है, और लॉस एंजलिस जो कि यूएसए की सिटी है। तो ये तीन वो सिटीज याद रखनी है जहाँ पे फीफा वर्ल्ड कप होगा 2026 का, और लॉस एंजलिस ही होस्ट करेगा समर ओलंपिक गेम्स फॉर 2028। फिर इंडिया की बात करें, इंडिया ने 55 मिलियन डॉलर का क्रेडिट लाइन प्रोवाइड किया to Sri Lanka for fertilizers import. India की बात करें, इंडिया ने 8 चीताज को बाय करने की बात की फ्रॉम नामीबिया, बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना। और इनको रखा कहाँ जाएगा? जूनो नेशनल पार्क में। ये जूनो नेशनल पार्क कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में है। फिर बात करें, हम देख ही चुके हैं twelfth edition of W T O ministerial conference 2022 की जिनेवा में हुई, जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, और स्विट्जरलैंड एंड कजाकिस्तान ने मिलकर इसको होस्ट किया था। First ever India EU security and defence consultation कहाँ पे हुई? ब्रुसेल्स में। ब्रुसेल्स से याद रखना, बेल्जियम ब्रुसेल्स में मैंगो फेस्टिवल हुआ था, जिसको इनॉग्रेट किसके द्वारा किया गया था? पीयूष गोयल जी के द्वारा। और इंडियन इंडियन डेलीगेशन को लीड करना किसने किया था during the World Economic Forum meeting जो कि डेवोस में हुई थी, तो वो भी इंडियन डेलीगेशन को लीड किसने किया था? पीयूष गोयल जी ने। नेक्स्ट आ जाते हैं, इंडिया का सेकेंड बिगेस्ट ऑयल सप्लायर कौन बन गया है? वो है रशिया। ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम की बात करूं तो बेंगलोर की सेकंड रैंक आई है in the global startup ecosystem. World की मोस्ट लिवेबल सिटी कौन सी है? वियना। कौन सी है? वियना। ये कहां पर है? ऑस्ट्रिया में। वर्ल्ड की मोस्ट लिवेबल सिटी। इसी के साथ साथ टी हब की मैं बात करूं, T hub 2.0, technology hub 2.0 कहां पे लॉन्च किया गया? हैदराबाद। हैदराबाद में कहां, हैदराबाद कहां पर है? तेलंगाना में। और रीजन बीइंग क्यों लॉन्च करने का कि स्टार्टअप इकोसिस्टम को बूस्ट देने के लिए, ठीक। फिर अगर आपसे पूछा जाए तमिलनाडु के बारे में, तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। इन्हीं के द्वारा एक ब्रेकफास्ट स्कीम लॉन्च की गई थी कि सरकारी स्कूल में जो प्री प्राइमरी स्टूडेंट्स हैं तमिलनाडु के, उनको ब्रेकफास्ट प्रोवाइड किया जाए। फिर इन्हीं के द्वारा एक लोगो और एक मैस्कॉट लॉन्च किया गया of forty fourth FIDE chess olympiad. ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं कि फाइड के चेस ओलंपियाड किस स्टेट में होगा इंडिया के, तो तमिलनाडु में होगा। फिर आर प्रज्ञानंदा की बात करें, इनके द्वारा नॉर्वे चेस ग्रुप ए को जीता गया। इसी के साथ साथ अवनी लखेरा, ये किस स्पोर्ट से बिलोंग करती हैं? ये शूटिंग से बिलोंग करती हैं। इन्होंने गोल्ड मेडल जीता at the Chartreux 2022 world cup. Max Verstappen Red Bull के लिए ड्राइव करते हैं, ठीक है। इन्होंने अभी अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स को जीता 2022 में। इसी के साथ साथ एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स को भी इन्होंने जीता। फिर शॉर्ट पुट एथलीट की बात करूं मैं मनप्रीत कौर की, इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड ब्रेक किया है in inter state athletes meet जो कि चेन्नई में हुई थी।
सनापथी गुरु नायडू की मैं बात करूं, ये किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं? इन्होंने गोल्ड मेडल जीता at the 55 KG men's event at IWF youth world champion. और ये किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं सनापथी गुरु नायडू? तो ये वेट लिफ्टिंग से बिलोंग करते हैं। फिर इंडिया के सेवेंटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर कौन बने? राहुल श्रीवास्तव इंडिया के सेवेंटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर बने। ठीक है, याद रखा जाएगा। चलिए फिर आ जाते हैं थर्टीन june. थर्टीन june को हम international albinism awareness day observe करते हैं। इसकी थीम क्या रहेगी? United in making our voice heard. चौदह june को world blood donor day observe किया जाता है, जिसकी थीम है donating blood is an act of solidarity, join the effort and save lives. पंद्रह june को world elder abuse awareness day with the theme digital equity for all ages. पंद्रह june को ग्लोबल विंड डे, जिसकी थीम है we are hashtag in with wind are you. इसी के साथ साथ याद रखना इक्कीस june को हम ऑब्जर्व करते हैं इंटरनेशनल योगा डे। पांच june को एनवायरनमेंट डे ऑब्जर्व किया जाता है। ठीक, इसी के साथ साथ अगर मैं पूछूं E F I R service कि आपकी online E F I R हो जाएगी और चौबीस से बाईस, चौबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर आपको कांटेक्ट किया जाएगा बाय द पुलिस फोर्स। तो ई एफ I R को, ये जो ऑनलाइन एफ I R कराने की सर्विस है, किन के द्वारा लॉन्च की गई? उत्तराखंड के द्वारा लॉन्च की गई। किस स्टेट के द्वारा? उत्तराखंड के द्वारा लॉन्च की गई। फिर इसी के साथ साथ आपको याद रखना है कंज्यूमर्स अवेयरनेस के लिए एक मैस्कॉट लॉन्च किया गया था, उसका नाम क्या है? जागृति। और इनका स्लोगन क्या था? जागो ग्राहक जागो। फिर एक census data work station, census data work station launch किया जा रहा है, कहां पर? एट आईआईटी दिल्ली। इसी के साथ साथ अगर आपसे मैं पूछूं पहला ई वेस्ट इको पार्क ये कहां पर है? पहला ई वेस्ट इको पार्क कहां पे इस्टेब्लिश किया जाएगा? न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली में भी कहां पे? होलम्बी कला में। ठीक है, केरला की अगर मैं बात करूं, ये पहली स्टेट बनी जिनका खुद का ओटीटी प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है सी स्पेस। ये वो स्टेट है जो, जो फर्स्ट स्टेट बनी जिनका खुद का ओन इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर रहेगा। इन्हीं के द्वारा एक health and wellness application launch की गई थी, शैली ऐप। ठीक है, चलिए इसी के साथ साथ या अगर मैं आपसे पूछूं हमारे एमएसएमई मिनिस्टर कौन है? नारायण राणे जी, ये हमारे एमएसएमई मिनिस्टर हैं और इन्हीं के द्वारा एक मोबाइल इलेक्ट्रिक चार्जिंग ऐप को लॉन्च किया गया। मोबाइल इलेक्ट्रिक चार्जिंग एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया। ठीक है, इसी के साथ साथ अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जरा बताओ अगर मैं बोलूं रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर एक रिपोर्ट रिलीज की गई जिसमें बताया गया कि India is in the lowest या फिर सबसे लोएस्ट में आता है, इन द लिस्ट में लो पे आता है, जिसमें बताया गया कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट के बारे में। तो इंडिया सबसे कम खर्चा करता है, सबसे कम इन्वेस्ट करता है इन रिसर्च एंड डेवलपमेंट। और ये डाटा किसके द्वारा रिलीज किया गया है? नीति आयोग के द्वारा इस डाटा को रिलीज किया गया। अगर फिर भी देखें इंडिया में सबसे ज्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए क्या फेमस है, तो वो कर्नाटका फेमस है। ठीक है, फिर इंडिया ने ही अभी किस कंट्री के साथ एक जुडिशियल कॉपरेशन के लिए साइन किया, एक एमओयू साइन किया, तो इंडिया एंड मालदीव ने एक जुडिशियल कॉरपोरेशन के लिए एमओयू साइन करा है, याद रहेगा। फिर हम बात करेंगे अभी रिसेंटली एक पहला पैसेंजर ड्रोन लॉन्च किया गया, क्या नाम रहेगा उस पैसेंजर ड्रोन का? वरुणा। ये वरुणा किनके द्वारा लॉन्च किया गया, अनवेल किया गया? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। एक पर्सन 130 केजी पेलोड को ये कैरी कर सकता है, मतलब एक आदमी को ये कैरी कर सकेगा वरुणा। ठीक है, चलिए फिर आपको उस डिस्ट्रिक्ट का नाम बताना है, पहली डिस्ट्रिक्ट बनी इंडिया की जिसके हर विलेज के हर घर में प्योर ड्रिंकिंग वाटर पहुंच गया है, तो वो उनको और हर घर जल सर्टिफाइड सर्टिफाइड स्टेट डिस्ट्रिक्ट बन गई है वो पहली डिस्ट्रिक्ट। कौन सी है वो? बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट, बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट। और ये कहां पर है? मध्य प्रदेश में है। हर घर जल सर्टिफाइड डिस्ट्रिक्ट बन चुकी है ये। ठीक है, चलिए इसी के साथ साथ अगर आपसे मैं क्वेश्चन पूछूं, वीवा एंगेज, वीवा एंगेज एक वर्क प्लेस सोशल एप्लीकेशन है जो किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा लॉन्च की गई? तो ये माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा लॉन्च की गई है। क्या? वीवा एंगेज। ठीक है, याद रखना। अगर हेनली पासपोर्ट इंडेक्स की बात करूं, इंडिया की क्या रैंक रहेगी? एटी सेवन, एटी सेवेंथ रैंक रहेगी और 60 कंट्रीज में इंडियंस वीजा फ्री जा सकते हैं। इस इंडेक्स में टॉप किसने किया? जापान ने टॉप किया विद वन फर्स्ट पोजीशन, और यहाँ के लोग 193 कंट्रीज में वीजा फ्री जा सकते हैं। इसके बाद सेकंड पोजीशन पे आ जाता है सिंगापुर, जहाँ के लोग 192 कंट्रीज में वीजा फ्री जा सकते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जरा बताओ किन को अभी रिसेंटली एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया गया एनएसई का, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का, वो है आशीष कुमार चौहान। आई रिपीट, आशीष कुमार चौहान को एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया गया नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का। फिर किन को एडिशनल चार्ज दिया गया है as the governor of West Bengal? कौन है वो? वो है ला गणेशन। एक चीज याद रखना, ला गणेशन अभी करंट में गवर्नर है कहाँ के? Governor of Manipur. क्या ऐसा पॉसिबल है एक स्टेट का गवर्नर दूसरे स्टेट का भी गवर्नर बन सकता है? बिल्कुल पॉसिबल है। किस आर्टिकल में ये लिखा है? आर्टिकल 153 में ये मेंशन है कि एक स्टेट का गवर्नर दूसरे स्टेट का गवर्नर बिल्कुल बन सकता है। एक इंडिविजुअल पर्सन दो स्टेट के गवर्नर की पोस्ट होल्ड कर सकता है। और ये अपॉइंटमेंट किन के द्वारा करी गई है? प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद के द्वारा ये अपॉइंटमेंट की गई। फिर याद रखना, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद तो अब चेंज हो गए हैं, वो प्रेसिडेंट नहीं रहे हैं। कौन, तो रामनाथ कोविंद कौन से नंबर के प्रेसिडेंट थे इंडिया के? तो याद रखना रामनाथ कोविंद फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट थे इंडिया के। अब नई फिफ्टींथ प्रेसिडेंट कौन बनी? मैडम द्रौपदी मुर्मू। ये पहली ट्राइबल जो बनी है, जो कि पहली ट्राइबल है जो कि प्रेसिडेंट बनी है, एंड सेकंड वीमेन जो कि प्रेसिडेंट बनी है इंडिया की, याद रखना। आर्टिकल आ जाए अगर प्रेसिडेंट से रिलेटेड 52 होता है, there is a president of India. Article 53 होता है union executive power of president, 54 election of president, 55 manner in which election of president is done, 56 हो जाता है टर्म ऑफ प्रेसिडेंट। फिर आ जाता है 61 आर्टिकल, याद रखना ये होता है इंपीचमेंट के लिए। और इंपीचमेंट कैसे मैंने आपको याद रखने को बताया था कि डोनाल्ड ट्रंप को इंपीचमेंट किया गया था, यूएसए के हैं और वो प्रेसिडेंट। तो याद रखना इंपीचमेंट हमारा किस कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया कंट्री के, तो यूएसए से लिया गया है, ठीक है। फिर बताओ नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं श्रीलंका के, वो है रनिल विक्रमसिंघे, ठीक। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं जरा। नेक्स्ट अगर मैं आपसे पूछूं, जरा बताओ सिक्सटी एट्थ नेशनल फिल्म अवार्ड्स के बारे में किस फिल्म ने बेस्ट फिल्म अवार्ड जीता? वो है सोरारी पोत्रू, सोरारी पोत्रू फिल्म ने जीता। इसी के साथ साथ अगर पूछा जाए अभी 35 इयर्स की सर्विस के बाद किस इंडियन नेवल शिप सबमरीन को सबमरीन को डीकमीशन किया गया, वो है आईएनएस सिंधु वज्र, ठीक है, आईएनएस सिंधु वज्र। इसी के साथ साथ जरा बताओ अभी रिसेंटली पैरासिन ओपन चेस टूर्नामेंट जो कि सर्बिया में हुआ, किन के द्वारा जीता गया? Are Praggnanandhaa, grand master R Praggnanandhaa के द्वारा आपका पैरासिन ओपन चेस टाइटल जो कि सर्बिया में हुआ वो जीता गया, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट पे जरा बताओ, अगर मैं आपसे पूछूं एटीन्थ ऑफ जुलाई क्या ऑब्जर्व किया जाता है? एटीन्थ ऑफ जुलाई को हम तमिलनाडु डे ऑब्जर्व करते हैं एटीन्थ ऑफ जुलाई को। आर प्रज्ञानंदा की बात करी, चेस से बिलोंग करते हैं, तो बता दो इंटरनेशनल चेस डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? ये 20 जुलाई को ऑब्जर्व किया जाता है इंटरनेशनल चेस डे। और 20 जुलाई को ही इंटरनेशनल मून डे ऑब्जर्व किया जाता है। मून से रिलेटेड क्या याद रखना है? कैपस्टोन। कैपस्टोन क्या था? ये किसका मिशन है? नासा का मिशन है। और ये किस लिए है कि स्पेस में सैटेलाइट को डायरेक्शन प्रोवाइड करने के लिए कैपस्टोन को लॉन्च करा गया था। फिर अगर ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं तो बता दो नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? 23 जुलाई को हम नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे ऑब्जर्व करते हैं।
Alright friends, so that's all for the day. I hope आपको सेशन पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हैं ऐसी ही रिवीजन वीडियो हम आपके लिए लाते रहें तो कमेंट करके ज़रूर बताना। आपके क्या व्यूज़ हैं हम बिल्कुल जानना चाहते हैं। आई होप आपको ये सेशन पसंद आ रहा है। अगर आपने नई चीज़ सीखी और आपको रिवीजन में बड़ा मज़ा आया तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ साथ friends, national affairs, international affairs, sports, defence, कोई भी टॉपिक अगर आप हमसे पढ़ना चाहते हैं तो उसके आगे जस्ट लिखिए जैसे national affairs by Vikas Rana, international affairs by Vikas Rana. आप यूट्यूब पे सर्च कीजिए एंड आपको यूट्यूब पे सर्च करने का फ़ायदा क्या होगा, यूट्यूब हमारे ही चैनल की आपको जो बेस्ट वीडियोस होंगी वो आपको सजेस्ट करेगा। उससे क्या होगा, आपके रिवीजन में और ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अगर आप मेरे पुराने स्टूडेंट हैं तो आपको पता रहेगा कि हम कितने अच्छे से रिवीजन कराते हैं, डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे, Topic Wise रिवाइज कराते हैं हम पूरे महीने का। फिर उसी के साथ साथ क्वार्टरली वीडियोस हमने लाना शुरू कर दिया जो कि प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आप सभी के लिए। So that's all for the day friends, thank you and have a nice day.
That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें Contact कर सकते हैं at the number seven six double seven triple three eight six two, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल AffairsCloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं।
कोड और याद रखना वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें Contact कर सकते हैं एट द नंबर nine six double seven double three three eight six two, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of AffairsCloud dot com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।